Welcome to The Learning Desk. आज हम देखेंगे कि कैसे IELTS writing task 2 में Lavish Weddings एसे पर या टॉपिक पर आप एक 8 बैंड एसे बड़ी आसानी से लिख सकते हैं। The Learning Desk के साथ ऐसे कई वीडियोस, टॉपिक्स और आइडियाज़ के लिए इस वीडियो को लाइक करें और The Learning Desk channel को सब्सक्राइब करें। बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। जो टॉपिक है वो कह रहा है weddings are getting bigger and more expensive, what are the reasons for this, is it a positive और नेगेटिव डेवलपमेंट। तो यहाँ पर जो टॉपिक है इसमें ये बात की जा रही है कि इसमें कोई दो राय नहीं है कि वेडिंग्स जो हैं और ज़्यादा ग्रैंड और कॉस्टली हो रही हैं, या जो जिस लेवल पर वेडिंग्स होती हैं वो ज़्यादा बड़ा हो रहा है और, और ज़्यादा उस पर खर्चा हो रहा है। इसके क्या कारण हैं और आपके हिसाब से क्या ये एक पॉजिटिव या नेगेटिव डेवलपमेंट है, ये जो प्रचलन है ये सही है या गलत है, एसेंशियली इस बारे में बात करनी है। तो यहाँ पर इस ऐसे में जो हम बात करेंगे, आप देखेंगे आगे कि यहाँ पर बात होगी कि वेडिंग्स जो हैं नो डाउट बड़ी हो रही हैं। उसका रीज़न ये है कि, अ, जो डिस्क्रिशनरी इनकम है लोगों की और जो वन अपमैनशिप है, आप एक फंक्शन देखते हैं, आप कोशिश करते हैं कि जीवन में एक बार किसी की शादी होनी है या करनी है तो उसको हम जितना बेटर हो सके उतना करें। और क्योंकि लोगों के पास अब जॉब्स की वजह से, बिजनेसेस की वजह से जो है, अ, पैसा है और वो खर्च सकते हैं, इस वजह से जो शादी के समारोह हैं, फंक्शंस हैं, वो बड़े हो रहे हैं और ज़्यादा खर्चा हो रहा है। और ओवरऑल हम देखेंगे इसमें ओपिनियन में कि हम बताएंगे कि कैसे ये एक पॉजिटिव, अ, डेवलपमेंट है, क्योंकि जो एज लॉन्ग एज आप अपने जितना आपका, अ, जो पॉसिबिलिटी है, जितना आप खर्च सकते हैं उससे ज़्यादा ना जाएं, किसी से, अ, कर्जा लेकर के शादी का फंक्शन ना करें, तो ये एक पॉजिटिव डेवलपमेंट है। तो देखते हैं इसे हम कैसे लिखेंगे। जैसा कि हम हमेशा बात करते हैं कि क्वेश्चन की लैंग्वेज जो है वो रिपीट नहीं होगी, तो इसमें से कुछ वर्ड्स जो हैं हम वो चेंज कर देंगे। जैसे कि वेडिंग्स हैं उसे मैरिजेस कहा जा सकता है, एक्सपेंसिव को लैविश और कॉस्टली कह सकते हो, और जो बिगर है उसे आप लार्जर या ग्रैंडर बोल सकते हो। तो ऐसे का जो स्ट्रक्चर है वो रहेगा, इंट्रोडक्शन में हम कोशिश करेंगे 50 वर्ड्स लिखने की। फर्स्ट और सेकंड बॉडी पैराग्राफ जहाँ पर हम बात करेंगे अपने पॉइंट्स की, वहाँ पर हम कोशिश करेंगे तकरीबन 125 वर्ड्स दोनों में लिखें, और कंक्लूजन जो होगा वो 50 वर्ड्स का होगा। वंस अगेन, ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपको ये इतने ही लिखने हैं, पर इस स्ट्रक्चर को फॉलो करके जो आपका एसे है वो एक बैलेंस्ड दिखेगा। ऐसा नहीं होगा कि एक पॉइंट पर बहुत ज़्यादा डिस्कशन हो रही है और दूसरे पर बहुत कम हो रही है।
तो चलते हैं ऐसे की ओर। अगर आप चाहें यहाँ पर वीडियो को पॉज करके आप अपना एसे इन आइडियाज़ को यूज़ करके जो हमने अभी बात की है उन पर लिख सकते हैं। और अपने एसे पर The Learning Desk के एक्सपर्ट से बैंड स्कोर इवैल्यूएशन करवाने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप अपना जो एसे है सबमिट कर सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर कमेंट्स में भी जो अपना कंप्लीटेड एसे है वो पोस्ट कर सकते हैं और आपको यहीं पर फीडबैक दे दिया जाएगा। तो यहाँ पर इंट्रोडक्शन देखते हैं। यहाँ पर हमने बात की है कि क्वेश्चन को जैसा हम हमेशा बात करते हैं कि हम पैराफ्रेज करेंगे, तो यहाँ हम लिख रहे हैं weddings around the world have become more expensive and larger in recent decades. In my opinion this is a natural progression and is positive in the vast majority of contexts. जैसे हमने शुरू में बात की थी कि ये ओवरऑल एक पॉजिटिव इम्पैक्ट है, क्यों, कैसे, वो हम आगे बात करेंगे फर्स्ट और सेकेंड बॉडी पैराग्राफ में। तो जो फर्स्ट बॉडी पैराग्राफ है वहाँ हम बात कर रहे हैं कि ये जो प्रचलन है या ये जो चलन है ये इसलिए है कि आज के समय में जो लोग हैं उनसे एक्सपेक्टेशन होती है कि जो उन्होंने पहले देखा है, एक नॉर्मल, अ, ह्यूमन डिज़ायर है कि जैसा उन्होंने पहले देखा है कोशिश होती है उससे बढ़िया किया जाए। और इस वजह से जो शादी के फंक्शंस हैं, वेडिंग्स हैं इन जनरल, उनका साइज़ यानी कि किस स्तर पर वो की जाती हैं और जो खर्चा है होने वाला उन पर वो बढ़ता जा रहा है। इसका कारण ये है कि लोगों के पास डिस्पोजेबल इनकम यानी कि जो वो पैसा खर्च सकते हैं किसी चीज़ पर, अपनी बेसिक ज़रूरतें या जो नीड्स हैं उनको पूरा करने के बाद, वो बढ़ रहा है। और ये रीज़न है कि लोग कोशिश करते हैं जो, जो वेडिंग फंक्शंस होते हैं, जो शादी की पार्टीज़ होती हैं, वो और ज़्यादा ग्रैंड हों। सेकेंड बॉडी पैराग्राफ में हमने बात की है कि क्यों ये ओवरऑल पॉजिटिव डेवलपमेंट है, क्योंकि, अ, जो फंक्शन पर खर्चा हो रहा है वो although it is a fact कि फंक्शन होगा तो खर्चा होगा, लेकिन एज लॉन्ग एज आप अपनी जो मायने हैं जितना आप खर्च सकते हैं उससे ज़्यादा ना करें, एज लॉन्ग एज वो आप ध्यान रखते हैं तो जितने भी लोग उस समारोह में या फंक्शन में आते हैं उनके लिए यादगारी फंक्शन हो जाता है, तो खर्चा किया जा सकता है इसमें। This is what we have explained in this. और कंक्लूजन टुवर्ड्स द एंड जो है उसमें हमने बात की है कि in conclusion weddings are larger and costlier today because of raised expectation, and this is largely positive given the impact on individuals.
It is nonetheless essential that weddings are not taken to extreme excesses beyond one's means. जैसा कि हमने वहाँ पर फ़र्स्ट और सेकंड बॉडी पैराग्राफ में बात की है कि क्योंकि इसमें इतने सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं और जैसे कहा जाता है कि शादी एक ही बार होनी है तो इस वजह से ये जो खर्चा हो रहा है एज लॉन्ग एज अपने जो इनकम है उससे बहुत ज़्यादा आप बढ़ कर के ना करें, अगर आप कंफर्टेबली वो खर्चा कर सकते हैं तो इसमें कोई गलत बात नहीं है। तो अब देखते हैं इसमें कुछ वोकेबलरी जो हमने यूज़ की है। नेचुरल प्रोग्रेशन का मतलब होता है नॉर्मल डेवलपमेंट। लैविश एक वर्ड यूज़ हमने किया है जिसका मतलब होता है बहुत ज़्यादा expensive, very expensive and large. Coupled with का मतलब होता है कंबाइंड विद। नेचुरल डिज़ायर का मतलब होता है नॉर्मल फीलिंग। स्ट्राइव एक वर्ड हमने यूज़ किया है इसमें जिसका मतलब होता है something that you trying hard for. Propensity जो वर्ड है उसका मतलब होता है टेंडेंसी। एडमिटेडली एक वर्ड हमने यूज़ किया है जिसका मतलब होता है it must be admitted. Attendees जो होते हैं, जो people who are a part of the function, who are going to a certain event, उन्हें हम अटेंडीज बोलते हैं। IELTS के लिए फ्री कंसल्टेशन पाने के लिए आप हमारी वेबसाइट जो कि है www.thelearningdesk.in विजिट कर सकते हैं। मिलते हैं आपको अगली वीडियो के साथ। Happy learning.